Hello friends, welcome to Kittu Dream House. Friends, ये अनार का प्लांट मैंने अनार की सीड से ही ग्रो किया है। ये देखिए यहाँ पे ककड़ी, खीरे और भिंडी और ये कद्दू की बेल पुराने वाली, और ये जो मैं आपको दिखा रही हूँ ये मौसमी का प्लांट है। यहाँ से मैंने किन्नू का उठा दिया और छोटे छोटे मौसमी इसमें बनी हुई हैं। ये देखिए कितने अच्छी लग रही हैं, छोटे छोटे सी काली मिर्च के जैसे बनी है। और ये पुदीना यहाँ से उखाड़ दिया था मैंने, एक टहनी लगा दी थी और काफ़ी अच्छे से पुदीना हो गया है। और ये यहाँ पे मैं आपको दिखा रही हूँ चेरी टमाटो। ये चेरी टमाटो जैसे मैंने रेहड़ी पे देखे थे, बहुत छोटे साइज़ के टमाटोज़ थे, कोई ले भी नहीं रहा था उस भैया से, और मैंने टू के जी लिए और ला कर के मैंने टू टमाटो फोड़ दिए थे गमले में, जिसमें से मैंने टू फोर जो है यहाँ पे प्लांट लगाए थे। और इस तरीके से इसमें काफ़ी छोटे छोटे से ये टमाटोज़ लगते हैं और बहुत खट्टे हैं फ्रेंड्स। और मैं ये दो आपको ग्रो करके दिखाऊंगी कि मैं किस तरीके से ग्रो करती हूँ। पहले मैं यहाँ से हार्वेस्ट कर लेती हूँ। पहले भी मैंने हार्वेस्ट किए हैं काफ़ी सारे टमाटो इससे, और मैं यहाँ से बाद में उठाऊंगी। बस ये यहाँ पे मैं ये देखिए यहाँ पे मैंने लगा दिया था नींबू का सीड, और ये देखिए मैं आपको ग्रो करके दिखाती हूँ। यहाँ पे देखिए ये बंद गोभी जो है मैंने सीड के लिए रखा हुआ है। और ये देखिए कितने अच्छे यहाँ पे मैरीगोल्ड के फ्लावर आ रहे हैं, कितने सुंदर छोटे छोटे सी पौधे मैंने आपको दिखाई थी, इसके ऊपर वीडियो डाली थी मैंने। और इसमें देखिए यहाँ पे गेंदा भी लगा दिया है और बैंगन का प्लांट है। और यहाँ पे जो ये देखिए जिसे कहते हैं हम छोटी चेरी, यानी कि छोटी आंख भी कहते हैं। और इसमें देखिए कैनी में मैंने शिमला मिर्च और टमाटो फोड़ दिया था एक, और शिमला मिर्च काफ़ी अच्छी हो रखी है इसमें, रेड येलो एंड ग्रीन वाली काफ़ी पौध हो रही है। और यहाँ पे भी देखिए ये जो मैं आपको दिखा रही हूँ, यहाँ पे ढक्कन इकट्ठा कर रही हूँ, इसका भी कुछ करूँगी मैं। बस ऐसे मैंने कट लगा रखा है, ऐसे ही दबा देती हूँ और उसमें ढक्कन डाल देती हूँ। और काफ़ी सारे सिंगरे मैं हार्वेस्ट कर रही हूँ आजकल। और ये देखिए कितना छोटा प्लांट है जो मैंने आपको पिछले वीक दिखाए थे ट्रांसप्लांट करके। और इस वाली बिग वाली क्यारी में देखिए कितने अच्छे हो गए हैं ये जो मैंने चुगनी के लगाए थे और कुछ चप्पन कद्दू के। यहाँ से मैं उठा के सिर्फ बेल वाली लगाऊंगी इस बड़े वाले में। और ये मैंगो के भी काफ़ी अच्छे लीफ आ गए हैं इसमें, ये देखिए चुगनी के काफ़ी अच्छे हो रहे हैं इसमें से उठा के और गमले में लगा दूंगी। और ये वाली गोभी, बंद गोभी जो है इसे भी मैं आज हार्वेस्ट कर लूँगी। और यहाँ पे कुछ और लगाऊंगी, और जैसे कि काफ़ी सारे ग्रो बैग खाली करने के हो रहे हैं, उनमें कुछ ना कुछ लगा हुआ है, दिल नहीं कर रहा उनको खाली करने का। और यहाँ पे देखिए फलियाँ बन गई है ब्रोकली का जो मैंने सीड रखा था, ये देखिए कितने अच्छे से इस पर छोटी छोटी फलियाँ बन गई हैं और ये सीड बन जाएंगे। और ये वाला भी अनार का प्लांट मैंने घर में जो हम अनार खाते हैं तो तभी मैंने ग्रो किया था, इसके ऊपर भी मैंने वीडियो डाली हुई है, मैंने इसे कैसे ग्रो किया था आप देख सकते हैं पीछे जा कर के जो वीडियो डाली हुई है।
और ये वाला देखिए, यहाँ पे ये किन्नू का प्लांट इधर कर दिया मैंने और ये छोटे छोटे ही बैंगन के प्लांट पे जो मैंने ट्रांसप्लांट किए थे पिछले हफ्ता, उन पे काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग आ रही है। और गेंदे पे देखिए कितने सुंदर फ्लावर आ रहे हैं। और सिंगरे मैं फोर बार हार्वेस्ट कर चुकी हूँ किसी किसी को देने के लिए और फोर बार मैंने घर में बना लिए हैं। और आज भी मैंने हार्वेस्ट किए थे सिंगरे जैसे कि पड़ोसन आंटी को भी दिए हैं और मैंने अपने लिए भी रख लिए हैं और सीमा को भी मैंने दिए हैं जो सीमा हमारे काम करती है। और ये देखिए, यहाँ पे भी मैंने टू टमाटो फोड़े थे और मैंने वीडियो डाली थी इसके ऊपर जब मैंने इसमें ये टमाटो फोड़े थे। देख रहे हो आप कितनी अच्छी टेन टेन इंचज़ के प्लांट बने हुए हैं, ten ten twelve twelve inches के प्लांट बने हैं। ये देखिए जो मैं चेरी टमाटो बोल रही हूँ, इसको ऐसे डाल रही हूँ। और सबसे बड़ी बात यह है फ्रेंड्स, इसमें सीड नहीं है, जैसे कि सीड लेस हैं ये टमाटो, बस एक दो ही निकलेगा एक टमाटो में से। अगर मेरे को टू इसमें से पौध भी मिल गई, जैसे कि टू प्लांट की पौध भी मिल गई, वो भी काफ़ी है। और बहुत फ्रूट इस पर लगता है, काफ़ी अच्छी फ्रूटिंग आती है इस पर। सीड बहुत कम है इसमें, पूरे टमाटो में एक या दो ही सीड होगा, क्योंकि बहुत छोटे साइज़ के टमाटोज़ हैं। ये देखिए सिंगरे अभी भी इसमें लगे हुए हैं। कितने सिंगरे मैं हार्वेस्ट कर रही हूँ, कम से कम पंद्रह दिन हो गए हैं मुझे सब्जी हार्वेस्ट करते मूलियों से। और ये देखिए पौध कितनी अच्छी हो रही है। इनको जब मुझे लगता है कि थोड़ा सा बड़ा हो गया कोई प्लांट, उसे मैं उसी टाइम उठाकर लगा देती हूँ। ये देखिए तसले में से भी उठाकर लगाए हैं। और यहाँ पे देखिए ये इधर वाला जो मैं आपको कोना दिखा रही हूँ, ये सारे सिंगरे वाले हैं, बस इनमें से जैसे मैं हार्वेस्ट कर लूँगी। और ये वाला मैं दिखा रही हूँ आपको, ये जो मैंने मिर्ची की आपको एक वीडियो डाली थी शॉर्ट में कि मैंने कैसे उसको बस ऐसी मिर्ची दिबा दी थी चीरा देकर, और हाथ से ही ऐसे खोल दिया था उसको मिर्ची को और बस ऐसे लगा दी थी। देख रहे हो किस तरीके से गुच्छों में यहाँ पे मुझे पौध मिल गई है और काफ़ी अच्छी क्वालिटी की ये मिर्ची है। और यहाँ पे भी देखिए टमाटो की पौध है और जैसे जगह जगह मैंने टमाटो की पौध लगाई हुई है ऐसी टमाटो फोड़ के, और ये फ्लावर काफ़ी अच्छे हैं। ये इधर वाला कोना है जिसमें मैंने मूली वगैरह लगाई थी। और ये पहाड़ी वो है लहसुन जिससे मैंने लगा के दिखाया था आपको। और यहाँ पे देखिए मैंने जितना भी ये फर्टिलाइज़र बनाया हुआ है, ये देखिए ये एलोवेरा का है, ये अनार का है, पहले भी मैंने आपको दिखाया था। और इस तरीके से मैं बाल्टी भरती हूँ पानी की, फिर पानी देती हूँ। और यहाँ पे नींबू का, ऑनियन का काफ़ी सारे मेरे पास यहाँ पे रखे हुए हैं मैंने जो ये फर्टिलाइज़र बना करके, जिसे मैं तरल खाद बोल रही थी, ये तरल खाद काफ़ी अच्छा होता है हमारी गार्डन के लिए। जैसे जैसे आगे आगे अब गर्मी आएँगी तो ये इनको पानी में डिल्यूट करके डालती रहूँगी। और टमाटो का प्लांट बेल के रूप में है कुछ तो मैंने यहाँ पे लकड़ी की स्टिक लगा दी हैं काफ़ी अच्छे से। और यहाँ पे देखिए मैंने बैंगन, वाइट वाला बैंगन की पौधा और ये वाली मैंने स्ट्रॉबेरी की पौध छुपो कर रखी हुई है ताकि ये हरियाली में रहे और यहाँ पे ज़्यादा धूप ना इसको लगे और मुझे प्लांट मिल जाएँगे स्ट्रॉबेरी के, बैंगन के। और ये वाला देखिए प्लांट बहुत सुंदर लगता है जब इस पर फ्लावर आएँगे। और मैंने इधर उधर भी इसकी एक एक टहनी लगा दी, एक टहनी से ही काफ़ी अच्छा चल जाता है। और इसे आप ज़रूर लगाएँ, इसके काफ़ी सुंदर फ्लावर होते हैं। ये देखिए यहाँ पे मैंने बॉटलों में भी लगाया हुआ है और ये मैंने कूलर पे इर्द गिर्द लगाया हुआ है। यहाँ पे मैंने इस क्रेट में आपको टमाटो की पौधे लगाकर दिखाई थी, जो ऊपर माउंटी से मैंने जब साग में से उठाए थे, साग की हार्वेस्टिंग की थी, तब मैंने ये पौध उठाई थी और क्रेट में लगाकर दिखाई थी। और ये देखिए जो इससे पहले मैंने आपको दिखाए हैं बड़े सारे थर्माकोल के बॉक्स को जो गहरा किया था उसमें वो भी ऐसे ही। और इनके इस तरीके से आप लीफ हटा दें ताकि इनको हवा लगती हो जाए। ये देखिए यहाँ पे जैसे ये यहाँ पे नींबू का जो प्लांट है इस पे बहुत सारे नींबू लगे थे और मैंने इसके साइड में ही मटर के कुछ दाने डाल दिए थे दो तीन और उनकी काफ़ी अच्छी फलियाँ लगी हुई हैं। और मैंने लगभग सौ ग्राम मटर कल भी लिए थे जो मैंने मिक्स वेज में डाल दिए थे और दाने थे सौ ग्राम लगभग एक कटोरी मतलब हो गए थे। और इस तरीके से देखिए यहाँ पे भी मैंने मैरीगोल्ड का लगा रखा है। मैरीगोल्ड अगर आप हर प्लांट की जड़ में लगा दें तो कीड़ा लगने की संभावना नहीं होती हमारे किसी प्लांट को, काफ़ी अच्छा होता है कीड़े से ये मैरीगोल्ड का प्लांट। और देख रहे हो कितना घना हो गया ये लेमन का प्लांट, देखिए पीछे भी लगे हुए हैं और काफ़ी सारे इसमें से अभी कल ही तो मैंने सौ ग्राम लगभग मटर निकाले थे इसमें से। और ये देखिए अब मैं रात में शूटिंग कर रही हूँ फ्रेंड्स, क्योंकि दिन में मुझे टाइम ही नहीं लग रहा। ये देखिए मैंने गोभी का फूल और ब्रोकली का इस वाले पॉट में से खाली किया है और मैं यहाँ पे खाली कर रही हूँ, भर रही हूँ जितने भी ग्रो बैग मुझे लगता है कि मुझे खाली करके भरने हैं उनको मैं रात में भर रही हूँ क्योंकि मेरे पास टाइम नहीं है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो लाइक कर दें।